स्वागत है चलिए आज हम बनाने जा रहे हैं चाइनीज इडली चाइनीज इडली जो है वो इडली का ही एक रूप है जिसको मैंने चाइनीज कर दिया चाइनीज फ्लेवर दे दिया उसका और ये बच्चों को बहुत पसंद आती है आप इसको टिफिन में भी दे सकते हो और एक बोल में हम परेदही डालेंगे और उसमें ही हम एक कप सूजी मिलाएंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह मिक्स करके और इसको थोड़ी देर के लिए अब हम इसको रख देंगे ताकि ये थोड़ी सैट हो जाए सूजी फूल जाए जितन इसनी धेर में हमें क्या करना है एक पैन के अंदर पानी लेना है जिसमें हमें इडली बनानी है उस पैन के अंदर पानी लेकर उसको हमने हाइफ लेंगे उबलने के लिए जब तक पानी हमारा उबल रहा है यह देखे इस तरह से पानी हमने रख दिया थोड़ा सा जब तक हमा और उसको अच्छी तरह से ग्रीज कर देंगे क्योंकि इससे इडलियां चिपकेंगी और आसानी से उतर जाएंगी पकने के बाद में इससे और इसको ग्रीज करके हम रख लेंगे आख देखिए इडली का बैटर जो है भंक एससे हो गया है आप इसमें हम हल्कासा नमक डालेंगे अश्यहां लेकिन अभी हम इसमें इन्हों नहीं डालेंगे कि इनों हम षास्त नियुक्राइर पानी डाला ताकि इसकी असके बाद में एह देखिए पूरी तरह से यह गाढ़ा होगा लेकिन उपनी जब कि अनियों डालेंगे तब थोड़ा सा पानी ढाहि डालें frames पतला हो जायेगा लेकिन उससे पहले नमक डालेंगे पानिया ज़ने को तयार है या नहीं है क्योंकि हम उसी वक्त डालेंगे जब हमारा पानी बिलकुट बॉइलिंग पॉइंट पह आ जाएगा तो देखिये ये हमारा चो पानी है वह पॉइलिंग पॉइंट भाग आगया है किसी वी छण मुट वो बॉले गवाला है तो बिल्कुल एंट आम पर हम इनो ड तो थोड़ा सा पाणी डाल देंगे तो यह एक्टिवेट हो जाएगा और इसको जल्दली फटा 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 हमें इसे मेक्स करना है और मिक्स करके हमें इसमें अपने इडली स्टैंट के अंदर जो कि हमने पहले से ही ग्रीज करके रखा हुआ था उसमें हम एक एक मैं इसमें डाल दिया है और थोड़ा ये काम हमें फुर्ती से करना है क्योंकि अगर हमारे इनो डलने के बाद में टाइम जादा लगा तो ये बैड जाएगी इडली जो है अच्छी तरह से फ्लफी नहीं होगी इसलिए हम जब पानी उबलने लगता है उसके बाद ही इनो डा प्रणा सकते हैं तो इससे समने इसको दस-पंदर मिंट के लिए पकने के लिए रख दिया जब 15 मिनिट के बाद एक बात पार देहन रहा है वह हम धीमी कर देंगे और 15 मिनिट के बाद हम चेक करेंगे कि ये पग गई या नहीं पग गई तो इसके लिए मने नाइफ को इसक किया और जब निकाला तो वह साफ निकला उससे पचल रहता है कि हमारी इडली पक गई है अब इडली को हम चोचोचोचे पीसे में काट के डख लेंगे ज्यादा बड़े-बड़े पीसे लिए नहीं करते कि चार पीसे लिए करते हैं कि थोड़ा छोटी रहती है तो सबजी अच्छी तरह से मिक्स होती है सॉसेज भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाते हैं अब हम सब्जी लेंगे कितने देखिए मैंने लिया है वह एक शिम्रा मिर्च लिये काट के पतली पतला पतला काट लिया है मैंने एक गाजर लिये उसको मैंने ग्रेट कर लिया है मोटे कद्द कद्दुकस के अंदर पतले कद्दुकस से भूलता सा बन जाएगा इसलिए हमने बड़े कद्दुकस में या फिर इसको बतला बतला लंबा लंबा काट ले आप इसके अलावा हमने आधी बंद गो लिए आप चाहें तो अपनी सब्जियों को बढ़ा भी सकते हैं आप की आप का तेल होता है तो इसमें हम या विए इसलिए घ्लावर का गार्लिक रहें नौटे अगर हों इसलिए कर्कित लु Bugün उसको हलकालका बऊनेंगे जड्यादा नहीं भून है बिल्कुल कर गुलाबी होने के बाद में अब इसमें हम इमिन प्यास जाल ok बैक करना है इस बात कर निए को दिहान रखये क्योंकि चानीज में फ्लेवर छेंज हो जाता है अगर अगर Bruce तो इसलिए बहुत ज्यादा करना है है बल्कुल हलका फ्राइन के बाद मेंकर शेट बिल्स प्रीत करने zrobić है कि एक बाकी की सब्सक्राइब कि आदिन थे दो पहले हम पत्ता गोबी और श्रिम्ला मिर्स को डालेंगे हैं जब जब नहीं डालेंगे कि पाध्ता गोबी निक्स कर लेंगे कॉंबि मिक्स कर लेंगे achievements घर अधर आप में गाजर को फतला फतला लंबा उता है वाट धुकस démocratie कि लिकी तो आप गाजल भी इसी समय डालेंगे लेकिन मैंने क्योंकि ग्रेट कर रहती है तो मैं इसको बार लेदा लेगी आप दो ती मिलेंट के लिए हमसे सिम पर ढखकर पका लेंगे ताकि हमाई सच्छा थोड़ी सॉफ्ट होगी है उतनी टाइप नहीं है तो अब इस समय पर अब के बाद में यह चीतरा से एक्स हो जाएगा फोड़ी सॉफ्ट भी हो जाएगा फ्लेम हमारी तेजी रहेगी आप इसमें हम डालेंगे नमक नमक डालते समय आप ध्यान रखिए कि जो भी आपका टेस्ट है उसके इसाफ से नमक डालें लेकिन थोड़ा सा कम डालें क्योंकि जो धुट्षी और नमक कर देई गया चैंई Bishop डाला लेकिमा की आप रखिए के लावा से अलजक डालें के कालिँमेट आप मिल्च संवान 1 जिए खार डालें उसके में लें यहाँआ। कि इसके लावा है इस समय समें डालेंगे अजीना मोटो भी हम इसी समय सब्ची में डाल देंगे और पांट पीस के बड़िए अगर है अगर है प्रॉइंट भी तो देखे तो आप इसके बड़ा से को अच्छी तरइसे मिक्स करेंगे हैं इससे में हमारी जो फ्लेम हेवाइपे है और हाइपे पे ही हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे विक करने के बाद में और वारिया प्रॉइद दीं सौसेज की तो सौ望 honours जो है अब हमसाद और हम इसमें डालेंगे चिली सॉस, वन टेबल स्पून, आपको अगर जादा चरपटा पसंद है, आप और ज्यादा भी डाल सकते हैं, विनिगर, वन टेबल स्पून, लेकिन एक चीज है, विनिगर आप ज्यादा मध डाल लिएगा, देखें, टेमेटो सॉस और चिली सॉस तो हम अपने टेस्ट के अनुसार कम जादा कर सकते हैं, लेकिन विनिगर अगर जादा डाल दिया तो खट्टा बहुँ जादा हो जाएगा, और वन टेबल स्पून ही मैंने इसमें सोया सॉस मिलाया है, सोया सॉस थोड़ा नमकीन होता है, आपको अगर जादा सॉया सॉस प जादा मिक्स करने के चकर में टूट जाती है, तो इसलिए हमें सॉस पहले ही मिला लेने चाहिए, अब देखिए मेरी इडली का मिक्षर पूरी तरह से तयार है, और हमारी जो एक चाइनीज इडली है वो खाने के लिए भी तयार है, आप इसको इस्ते से पका के गरम गरम अ इसे लाइक ज़रूर करें और शेयर करेंगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा मुझे, जितना जादा शेयर होगा लोग उसको जानेंगे, मेरी रेसिपीज को जानेंगे, आपको आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्रा आपके करदें, धन्यवाद।